हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sewing tips channel में। तो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे ब्लाउज की कटिंग। ये ऐसे ब्लाउज है ना कि कभी कभी होता है कि किसी ब्लाउज मतलब मोटे लोगों का है और कपड़े पूर नहीं पाता है, तो साड़ी का जो ब्लाउज होता है तो वो अच्छे से आ जाती है, लेकिन अस्तर छोटा पड़ जाता है। तो आज हम लोग उसी की कटिंग करेंगे। और दोस्तों जिसमें लेस हो तो हम लोग पहले लेस से बाजू की कटिंग करते हैं। तो यहाँ पे बाजू को आपको लंबाई नाप लेना है और हमने बाजू की कटिंग कर लिया है। अब हम लोग कपड़े की कटिंग करेंगे बॉडी की। तो यहाँ पे बीचों बीच कपड़े को ऐसे मोड़ लेना है और फिर जो अस्तर है अस्तर को भी हम लोग मोड़ लेंगे, क्योंकि अस्तर छोटी होती है और उसमें बॉडी भी निकालना होता है और बाजू भी। अस्तर को मोड़ने के बाद हम लोग सीना नाप लेंगे। सीना को आपको ब्लाउज से अगर नाप रहे हो तो ऐसे नापना है जैसे दोनों आर्म होल को पकड़ के पूरा खींचना है, मतलब जितना भी दूर तक जाए उससे उतना नाप लेना है। और फिर लंबाई नापना है, ठीक है। लंबाई नापने के बाद आप इसे कट कर लेंगे। ऐसे कट करने के बाद हम लोग इसे ओपन करेंगे और यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, क्या है ना कि ओपन करके कैसे मोड़ा जाता है, लोगों को समझ में नहीं आती है। ये जो एक्स्ट्रा था हमने उसे कट कर लिया है। बीचों बीच ऐसे करके मोड़ लेना है। और यहाँ पे जो पीछे का पल्ला होता है ना, वो थोड़ा सा अगर हाफ इंच आप छोटा भी रखें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हमने हाफ इंच पीछे का पल्ला को छोटा रखा है, ठीक है। और ये है साड़ी का मतलब कपड़ा, ठीक है। और अस्तर को हमने नीचे रखा है। अब छोटे वाले पल्ले के बराबर से हमने साड़ी को भी रखा है। बीच में हमारा पीछे वाला पल्ला होगा, दोनों छोटा छोटा, ठीक है दोस्तों। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। अब यहाँ से ये जो एक्स्ट्रा है ना, हम लोग उसे कट करके हटा देंगे, क्योंकि साड़ी के कपड़ा में एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा होते हैं। अब इसे सीधी करेंगे और यहाँ पे हम लेंगे गले की नाप। तो गले होता है दो इंच का, अगर कोई पतले लोग हैं तो डेढ़ इंच का लेते हैं और मोटे लोग हैं तो भी। अब यहाँ पे हम लोग पाँच इंच का आर्म होल लेंगे और यहाँ पे हाफ इंच का गोलाई, और नीचे से जो पेटी की तरफ से होता है उसे ऐसे तिरछा करके काटना है। तिरछा करके इसलिए काटा जाता है कि कमर के ऊपर का हिस्सा थोड़ा पतला होता है और सीना का चौड़ा, इस वजह से। अब यहाँ पे हम लोग गले की कटिंग करेंगे। तो गले की लंबाई होती है पाँच इंच। अगर आपके पास ब्लाउज है, पुरानी पुरानी ब्लाउज से आप कटिंग कर रहे हो तो आप गले ब्लाउज से नाप सकते हो। अब यहाँ पे ऊपर जो शोल्डर के पास होता है ना, तो शोल्डर के पास आपको तिरछा करके काटना है थोड़ा सा, ठीक है दोस्तों। यहाँ तक हमने कट कर लिया। और दोस्तों स्क्रीन पे जो आपको वेबसाइट दिख रही है, आप वहाँ से सिलाई से रिलेटेड सारे सामान, डोरी लेस वगैरह खरीद सकते हो, तो एक बार ज़रूर चेक करें। हमने यहाँ पे गले से ब्लाउज को नाप लिया था, थोड़ा सा जस्ट वो छोटा था तो हमने इसे बड़ा कर लेना है। अब ये पल्ला जो है हम लोग हटा देंगे और बीच का जो पल्ला है दोनों उसे पकड़ेंगे।
एक अस्तर वाला और एक ब्लाउज वाला। और यहाँ पे हम लोग डीप करके कट करेंगे क्योंकि ये पीछे की तरफ जाएगा। आप देख पा रहे होंगे कि पीछे का हाफ इंच वैसे भी छोटा है। अब यहाँ पे हम लोग डोरी के लिए मोड़ कर मार्का लगाएंगे। ऐसे मोड़ के इसलिए लगाते हैं ताकि दोनों डोरी बराबर दिशा में हो, ठीक है, एक दूसरे के सामने। और आप इधर अंदर की तरफ जितना भी डीप करेंगे वो शोल्डर से नहीं गिरेगी, ठीक है। तो दोस्तों यानी हमने पीछे की गले की कटिंग कर लिया है। अब आगे की कटिंग करेंगे। तो आगे का गला हमने कट कर लिया था, ये कट होगा नर्मदा कट। तो तो ब्लाउज है पुराना अगर आपके पास तो उसका जो बटन पट्टी है आप उससे नाप लें। और नर्मदा कट ये जो कटिंग करते हैं तो एक तरफ अगर चार इंच होता है तो दूसरे तरफ तीन इंच होगा, मतलब एक इंच का मतलब फासला होता है दोनों के बीच में। तो दोस्तों ये हमने आगे की और पीछे की कटिंग कर लिया है। अब हमें करना है बाजू की कटिंग। तो अब जो कटिंग से जो अस्तर बचा था थोड़ा सा, हम लोग उसे मोड़ेंगे और मोड़ के ऐसे बनाना है जिससे बाजू आसानी से आ जाए, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हम लोग डबल इसे मोड़ लेंगे ताकि दोनों बाजू के लिए, यहाँ से बाजू की लंबाई के अकॉर्डिंग आप काट लें या फिर अनुमान से थोड़ा सा काट लें, ठीक है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गई होगी। अगर आप इसके सिलाई का वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर ऊपर आई बटन पर क्लिक करके। ये प्रिंसेस कट ब्लाउज है, इसका भी लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन में, और पाइपिंग कैसे लगाना है इसका भी। और अगर आपको पैकेट वाला चैन वाला ब्लाउज सिलना है तो इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में एक, एक बार जरूर चेक करें। और अगर पूरी वीडियो देखने के दौरान आपको कहीं पे समझ में ना आई तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।